तीन प्रदेशों में अपनी सेवा देने वाली धौलपूर रोडवेस आगार की आए लॉकडाउन में फस गई है जिहां सरकार ने दो बसों को चलाने के अनुमती तो दी लेकिन एक बस में यातरी भार ही शुन्य है इस कारण उसे संचालित ही नहीं किया जा रहा ऐसे में रोडवेस पर अब संकट के बादल चा गए है रादस्तान में बाइस्मार्ट से बन रोडवेस को घाटा साट करोड रुपे से अधिक का पहुँच गया है धौलपूर आगार को प्रति दिन करीब दस लाक रुपे के फिलहाल आये होती थी लेकिन इस बाद रोडवेस कंगाली की स्थिती में पहुच गई है तो भही बसों का संचालन होने पर पहले उनकी मरमत कराए जाएगी आगार में फिलहाल बहतर बसे हैं इनमें से 10 बसे लॉकटाउन के कुछ दिन पहले ही मिली थी